जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Rudra support math career में। आज का अपना टॉपिक है square यानी कि वर्ग कैसे करते हैं। तो आज हम लोग सीखेंगे किसी भी दो अंकों की संख्या का वर्ग निकालना और नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे किसी भी तीन अंकों की संख्या का वर्ग कैसे निकालते हैं। कितनी भी बड़ी संख्या दी हो तीन अंकों में उसका वर्ग हम कैसे निकालेंगे वो सीखेंगे अगली वीडियो में। आज हम लोग सीखेंगे दो अंकों की संख्या, एक से लेकर निन्यानवे तक की संख्याओं का वर्ग कैसे निकालते हैं ट्रिक से मात्र दो सेकंड में। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे दिया गया है 46 यानी छियालीस का square करना है हमें। तो देखिए इसके लिए जो ट्रिक है वो क्या है, देखिए सब सबसे पहले हमें क्या करना है सिंपल, देखिए यहाँ जैसे दिया है छियालीस, तो हम पहली इनका देखिए हम क्या करना है, एक इस प्रकार से प्लस बना लीजिए आप, ठीक, ताकि ये आसानी रहे, ये बार बार करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जब आपको बात समझ में आ जाएगी तो इसका कोई भी आवश्यकता नहीं है, ठीक। मैं समझाने के लिए इस प्रकार बता रहा हूँ। चलिए देखिए यहाँ पहली संख्या हमें क्या करना होता है, इनका वर्ग करके दो अंक ही लिखना है, इधर दो अंक, ठीक। तो देखिए अभी जैसे यहाँ छः दिया है तो छः का वर्ग हमारा होता है छत्तीस, ठीक, हम इधर लिख लिए। हमें याद रहे कि यहाँ पे दो अंक ही लिखना है, ठीक ना। यहाँ देखिए चार है तो यहाँ चार का वर्ग हुआ सोलह। आगे हम बताएंगे अगर तीन अंक आ जाए तो क्या करेंगे, किस प्रकार करेंगे। चलिए वीडियो में बने रहिए। देखिए अब ये दो स्टेप हो गया, पहली संख्या का वर्ग करके इधर, दूसरी का वर्ग करके इधर। अब तीसरा स्टेप जो है हमारा, उसे क्या करना है, देखिए सिंपल कुछ नहीं करना है, इनका अलग अलग गुणा करना है। चार का गुणा, छः का गुणा और ये पावर यानी कि घात का भी गुणा करना है, ठीक। अब देखिए छः चौक चौबीस और चौबीस दूना अड़तालीस, ठीक, ये हो गया अड़तालीस। अड़तालीस आ गया, उसे हमें किस प्रकार लिखना है, देखिए इधर से एक अंक छोड़ के, इधर से इसे छोड़ दिए, यहाँ लिखेंगे आठ, इधर लिखेंगे चार, ठीक। अब हमें क्या करना है, इनको जोड़ देना है। देखिए जोड़ेंगे तो कितना होगा छः, यहाँ देखिए आठ और तीन जुड़ेगा तो ग्यारह होगा, ग्यारह का वन होगा, यहाँ पे कैरी वन यानी कि हासिल एक आ जाएगा, ठीक। अब देखिए छः चार दस और एक ग्यारह का एक यहाँ फिर हो गया कैरी वन, वन वन टू, ठीक। यहाँ कितना हो गया इक्कीस सोलह, ठीक। तो आशा करते हैं कि यह बात आपको समझ रहे होंगे। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, बात अधिक समझ में आएगी आप लोग को। देखिए हमें करना कुछ नहीं होता है, यहाँ पे इस प्रकार से एक square बनाइए, प्लस का चिन्ह बना लीजिए, ठीक। उसके बाद क्या करना है आपको, पहली संख्या का वर्ग करना है, यानी पहली संख्या का वर्ग आठ का वर्ग, देखिए यहाँ चौंसठ, ठीक। उसके बाद देखिए हमने कहा था ना square करके दो अंक लिखना है, तो इसका देखिए square करेंगे तो चार आएगा, चार जो है एक अंक है, तो हम इसे इस प्रकार लिखेंगे जीरो चार, ठीक। अब देखिए दूसरा हमारा स्टेप जो है, इनका गुणा करना है, टू का गुणा एट में, और एक हाथ वाली संख्या जो दी गई है दो, उसका भी गुणा कर लेना है। कितना हो जाएगा देखिए, आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, ठीक। हमें बत्तीस को किस प्रकार लिखना है, इधर से एक अंक छोड़ के इंडिया पाकिस्तान में बांट दीजिए इसको, ये बॉर्डर है और इसको बांट देना है सिंपल, ठीक। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ आ गया चार छः दो आठ चार तीन सात, ठीक। किसी संख्या के आगे जीरो का कोई महत्व नहीं है, यहाँ जीरो कोई वैल्यू नहीं है, ठीक। ये देखिए सात सौ चौरासी आ गया, ठीक। तो इतनी बात आप लोग को समझ में आई। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं, बात अधिक समझ में आएगी। देखिए यहाँ दिया है अड़सठ, ठीक। अड़सठ का square हमें करना है तो क्या करना है, देखिए पहला स्टेप अपना क्या है, इस प्रकार एक बॉक्स बनाएं। जब आप इसका प्रैक्टिस करेंगे तो ये बॉक्स बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसका गुणा भी आप मन में ही कर लेंगे। देखिए अभी समझाने के लिए मैंने इस प्रकार आपको बता रखा है। देखिए यहाँ आठ का square करेंगे कितना होगा, चौंसठ। एक बात और, आप लोगों को कम से कम एक से पंद्रह तक तो square याद होना ही चाहिए, तो आप इसे और ही जल्दी आसानी से बना पाएंगे, ठीक। और देखिए छः का वर्ग होता है छत्तीस, ठीक। इस प्रकार लिख लेंगे। square करके दो अंक ही लिखना है हमें, ठीक। अगर तीन अंक हो जाता है तो उसका कैरी इधर चला जाएगा, ठीक, इसमें ऐड हो जाएगा, ठीक ना। उसके बाद देखिए अब दूसरा स्टेप जो है इनका गुणा करना है, तो छः का गुणा किसमें करना है, आठ में, छः इंटू एट और एक हाथ वाली संख्या दो, ठीक। अब देखिए यहाँ कितना हुआ, आठ छः अड़तालीस, अड़तालीस दूना छियानवे, इधर से एक अंक छोड़ के इधर लिख लेना है नौ और छः। अब इनको ऐड कर देना है। देखिए चार और छः दूना बारह, ठीक, छः छः बारह हुआ, कैरी का वन यानी हासिल वन, नौ छः पंद्रह और एक सोलह, ठीक, कैरी वन, यहाँ देखिए तीन एक चार, ठीक। इसका आंसर हो गया छियालीस चौबीस, ठीक। चलिए अब देखिए एक और क्वेश्चन लेते हैं। जैसे यहाँ सत्तासी है तो हमें क्या करना है, प्लस बनाना है। पहला सात का वर्ग करना है, सात का वर्ग हुआ उनचास, आठ का वर्ग हुआ चौंसठ, ठीक। अब इधर देखिए इनका गुणा करना है तो आठ का गुणा कितने में करना है, सात में, तो आपका छप्पन हुआ आठ सत्ते, और ये दो कितना हो गया, आठ सत्ते छप्पन, और ये दो पावर वाला, ठीक। तो कितना हुआ छः दूना बारह, और यहाँ देखिए पाँच दूना दस, एक ग्यारह, एक सौ बारह, ठीक। अब देखिए मैंने कहा कि जब तीन डिजिट आएगा तो क्या करेंगे, तो हमें कुछ नहीं करना है, सिंपल यहाँ से एक अंक छोड़ना है और जिस प्रकार हम गुणे में लिखते हैं मल्टीपल में उसी प्रकार लिख लेंगे। देखिए यहाँ पे टू लिखेंगे, यहाँ पे ग्यारह लिखेंगे, आप कुछ नहीं ऐड कर देंगे। देखिए तो यहाँ देखिए नौ चार तो छः, और यहाँ पे देखिए चार एक पाँच, यहाँ देखिए छः एक सात, पचहत्तर उनहत्तर, ठीक। तो आशा करते हैं कि यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। चलिए दो क्वेश्चन मैं आप लोग को देता हूँ जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे आप 91 का square ठीक। और आप एक बताइएगा आप सिक्सटी सेवन यानी सड़सठ का square करके, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। आशा करते हैं कि ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी भी तीन अंकों की संख्या का square कैसे निकालते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।